Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और 25 जून को IRDA का Grade A का फेज वन का एग्जाम हो चुका है। आज है 27 जून। अभी हम देखेंगे कि जो फेज टू की तैयारी वो कैसे करनी है और हमने आपके लिए किस टाइप का प्लान बनाया है। तो चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये एक टेस्टिमोनियल है हमारे स्टूडेंट्स का कि जो मेरी स्टूडेंट थी, बहुत टाइम हो गया अभी इसको 2016 का जो एग्जाम हुआ था IRDA का, उस टाइम पे पूरे इंडिया में कोई भी नहीं था जो IRDA के एग्जाम के लिए गाइड कर पाए। उस टाइम मैंने जो गाइड किया था स्टूडेंट्स को, तो जितने सिलेक्शन हुए थे 50% जो सिलेक्शन थे मेरे स्टूडेंट से थे। इसमें हमारे ना कुछ स्टूडेंट ऐसे भी थे जिन्होंने RBI, SEBI, NABARD की तैयारी की थी मेरे साथ और फिर IRDA में एग्जाम में उनका क्लियर हो चुका है। इस साल भी कुछ स्टूडेंट ऐसे भी है कि जो डायरेक्टली हमारे IRDA के आईएफएससी के कोर्स में एनरोल नहीं थे, लेकिन वो हमारे RBI है, NABARD है, SEBI में वहां पे एनरोल थे, लेकिन उनका सिलेक्शन आपके आईएफएससी में हो गया, लेकिन उनका नाम हमने वो सेलेक्टेड स्टूडेंट्स में नहीं डाला है क्योंकि उन्होंने आईएफएससी में डायरेक्टली एडमिशन नहीं लिया था। लेकिन उन्होंने मुझे फोन करके बताया है कि सर हमने आपसे गाइडेंस लिया था दूसरे एग्जाम के लिए, जैसे SEBI है, RBI है, NABARD है, लेकिन उसका फायदा हमें यहाँ पे हुआ है। तो आपको अच्छे तरीके से पढ़ाई करनी है, मतलब कोई एक ही एग्जाम टारगेट मत कीजिए, मल्टीपल एग्जाम्स करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और ये कैंडिडेट है बहुत ही ब्रिलियंट थी, इनका मतलब हुआ नहीं था RBI में, इन्होंने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पढ़ा था, बाद में सिंगापुर से भी उन्होंने एमबीए किया था, तो काफी ब्रिलियंट स्टूडेंट थी। RBI में नहीं हो पाए लेकिन IRDA में हुआ है और IRDA में अभी वो बहुत खुश है। तो अभी ये सबको तो आपको पता ही होगा। तो यहाँ पर ये जो है आ, मैं आपको आ, ये तो आप सबको पता होगा किस तरीके का ये पैटर्न है। इंग्लिश का पेपर है जो सारे आपके एग्जाम में, रेगुलेटरी बॉडी एग्जाम्स में होता है। उसके बाद दूसरा जो पेपर है वो ईएसआई है। अगर आपने RBI की तैयारी की है या NABARD की तैयारी की है तो वो जो अंडरस्टैंडिंग है आपका, बस आपको एवरी जो यहाँ का टॉपिक है वो आपको इंश्योरेंस के एंगल से देखना है। कोई भी पढ़ाई करें, जैसे जीडीपी है, जीडीपी का इंश्योरेंस पे क्या फर्क पड़ेगा आपको पता होगा। आपने इंश्योरेंस में इंश्योरेंस पेनिट्रेशन क्या होता है, इंश्योरेंस की डेंसिटी क्या होती है, ये जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है आपको इसका जो कनेक्शन है वो ईएसआई को लगाना है। तो ये यहाँ पे काफी सारे लेक्चर्स ईएसआई के मैंने भी लिए हैं और हमारे पास एक्सपर्ट फैकल्टी उन्होंने भी इंश्योरेंस का सब्जेक्ट भी कवर किया है और कुछ ईएसआई के टॉपिक्स भी किए थे। और मैनेजमेंट के लिए आपको पता है हमारे पास डॉक्टर शर्मा सर है जिन्होंने आ, मतलब खुद RBI का एग्जाम निकाला था। RBI में वो सीजीएम थे, उसके बाद एनएचबी में वो ईडी थे, आईआईएम अहमदाबाद में वो एज अ गेस्ट फैकल्टी पढ़ाते हैं और काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में उनको गाइडेंस के लिए बुलाया जाता है। तो टॉप फैकल्टी आपको यहाँ पर मिलेगी और आपको उसकी चिंता बिल्कुल नहीं करनी है कि किस टाइप का गाइडेंस आपको यहाँ पर मिलेगा।
तो ये पूरा सिलेबस है, तो इसको बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना है। मैं 2016 में भी पढ़ाया हूँ, 2017 में भी पढ़ाया हूँ और पिछले 8-10 साल से मैं ये सारे टॉपिक्स आपको पढ़ा रहा हूँ। और इस बार भी हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम आंसर राइटिंग करेंगे और आपको बिल्कुल डरना नहीं है कि मुझे कुछ आता नहीं है, मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से करना है। आप कौन से भी लेवल पे हो, हम आपको सिखाएंगे कि आंसर राइटिंग कैसे करना है। ये जो सिलेबस है ये मैनेजमेंट का सिलेबस है। अगर आप देखेंगे, आपने RBI में अगर पढ़ा होगा, मैनेजमेंट इजी, इतना मुश्किल नहीं है। अगर आपने जनरली अगर आप देखेंगे, ये जो है बीकॉम में सेकंड या थर्ड ईयर में जो पढ़ते हैं उस टाइप का सिलेबस है, तो बहुत ईजी है, लेकिन आपको लिखने की प्रैक्टिस होनी चाहिए, तब आप इसको अच्छे तरीके से हैंडल कर सकते हैं। अब ये जो चीज़ है मैं हर बार दिखाता हूँ, क्योंकि क्या है, हमारे अगर कुछ चीज़ें अच्छी होती तो हमें दूसरों को बताना अच्छा लगता है। ये मेरा खुद का हैंडराइटिंग है और मैंने जब RBI का एग्जाम निकाला था तो आ, मतलब मुझे ऐसे लगता है कि हैंडराइटिंग की वजह से ही मेरा वहां पे सिलेक्शन हुआ है। क्योंकि देखो हैंडराइटिंग का क्या है ना, कंटेंट तो चाहिए ही चाहिए। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आप अच्छे हैंडराइटिंग में कुछ भी लिखिए, ऐसा नहीं होगा। लेकिन अगर सेम कंटेंट दो अलग अलग लोग लिख रहे हैं, एक नॉर्मल हैंडराइटिंग में और एक बहुत अच्छा हैंडराइटिंग में, तो इनको जो है एडवांटेज डेफिनेटली मिलेगा। तो ये एक मैंने पोएम लिखी थी SEBI पे, ये हैंडराइटिंग है और यहाँ पर किस तरीके से आंसर लिखना है मैं भी ये भी आपको क्लास में बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर जो एग्जाम होने वाला है ये आपका पेपर पे होने वाला है, आपको पेन से लिखना है। और मुझे लगता है जब आप पेपर और पेन पे लिखते हैं तो वहां पर क्रिएटिविटी का काफी स्कोप है। आप वहां पर डायग्राम्स निकाल सकते हैं, चार्ट्स निकाल सकते हैं और उसके बाद फ्लो चार्ट निकाल सकते हैं। इस टाइप के डायग्राम अगर निकालेंगे, कुछ आप जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट का अगर डायग्राम आपको दिखाना है तो आप ये तीन सर्कल करके भी वो वेन डायग्राम से भी आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो डायग्राम से क्या होता है, कम से कम जगह में इनोवेटिव वे से आप ज्यादा इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। तो यहाँ पर ये लिखने की प्रैक्टिस चाहिए। और मैं स्टार्टिंग से मैंने मतलब जब यूपीएससी के एग्जाम दिया था उस टाइम पे भी मुझे ना ऐसे में काफी अच्छे मार्क्स आए थे, मतलब जो लोग टॉप हंड्रेड में थे उस लेवल के मुझे मार्क्स थे ऐसे में, लेकिन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन सब्जेक्ट में उस टाइम सबको कम मार्क्स दिए तो इसलिए वो मेरा रह गया था। बताने का पर्पज ये है कि हैंडराइटिंग अच्छा होना चाहिए और ऐसे पर्सन से आपको गाइडेंस लेना है कि जिसने इस टाइप के एग्जाम्स खुद क्रैक किए हैं और किस क्या चीज लिखने से आपको मार्क्स मिलेगा और ये किस तरीके से करेंगे, ये हम अगले स्लाइड में देखेंगे। तो यहां पर देखिए ये पूरा प्लान है, ठीक है। तो ये है आपका डे, ठीक है, जैसे ट्यूसडे वेडनेसडे ये डेट है। फोर्थ जुलाई से हम यहाँ पर चालू करेंगे, ठीक है। फोर्थ जुलाई से काफी टाइम है, क्योंकि तब तक मुझे पता है कि लोग वेट करेंगे रिजल्ट के लिए, तो मुझे लगता है इसके आसपास रिजल्ट आ जाएगा। और ये हम क्या करेंगे आपको कि जैसे ईएसआई है, टेस्ट का जो पेपर है आपको एडवांस में मिलेगा। मुझे ये किसी से नहीं सुनना है कि सर मुझे कुछ नहीं आता है, मैंने कुछ पढ़ा नहीं, मैंने देखा है प्रीवियस टाइम बहुत स्टूडेंट्स ही पढ़ते रहते, लिखने का प्रैक्टिस नहीं करते, ऐसे करेंगे तो आपका रिजल्ट नहीं आएगा। तो ये मैंने खुद ये एक मेथड डिवाइस किया है, पिछले चार पांच साल से मैं इसका यूज कर रहा हूं और बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं। बहुत सिंपल तरीका है, हम आपको एडवांस में पेपर दे देंगे, यानी कि ऐसा मान लीजिए कि क्वेश्चन पेपर लीक कर देंगे।
क्वेश्चन पेपर लीक कर देंगे। तो क्वेश्चन पेपर लीक हो गया, यानी कि क्वेश्चन पेपर आपको मिल गया। तो आपको क्या करना है कि वो क्वेश्चन पढ़ के हम आपको मॉडल आंसर भी देंगे, आपको मॉडल आंसर पढ़ना है, गूगल पे जहां चाहिए वहां सर्च करना, यानी कि पूरे आंसर्स पहले ही देख लेने हैं। लेकिन नेक्स्ट डे पे जब आप आंसर लिखेंगे तब आपको एक्चुअल एग्जाम एनवायरनमेंट जैसे एनवायरनमेंट में लिखना है, आपको खुद को पता चलेगा कि यार कल ही मैंने ये सारे आंसर लिखे थे, देखे थे, मगअप भी किए थे, लेकिन आज मुझे आंसर लिखने में कितनी दिक्कत आ रही थी। ये पैटर्न आप आंख बंद के फॉलो कीजिए। और ये देखो, फिर अगर ऐसा करेंगे तो आपका मुझे वो आंसर सुनना ही नहीं है कि सर मुझे नहीं पता मैं कैसे लिखूं, बिल्कुल नहीं। ये आंसर है, ये क्वेश्चन है, पढ़ो, समझो, देखो, रट्टा मारो, मगअप कर लो, कुछ भी कर लो। एक दिन का गैप देना है, आज पढ़ लिया, दूसरे होने के बाद रात को सोना है, सुबह उठ के पेपर लिखना है, तब आपको पता चलेगा कि यार आंसर राइटिंग करना कितना मुश्किल है। अगर आप ये 15 टाइम से करेंगे, 15 टाइम्स, और ये डेट को शाम को फैकल्टी के साथ पेपर का डिस्कशन होगा, यानी कि आप पहले पढ़ोगे, एक बार रिवीजन हो गया, सेकंड टाइम आप आंसर लिखोगे, सेकंड टाइम रिवीजन हो गया, एंड थर्ड टाइम यहां पे डिस्कशन होगा। ये सारे लाइव क्लासेस है, 15 क्लासेस है, ये अगर आप करेंगे और 15 के 15 पेपर अगर आप सॉल्व करेंगे, 15 के 15 डिस्कशन करेंगे, तो मैं देखता हूं आपका सिलेक्शन कैसे नहीं होता है। लेकिन ये जो एक्सरसाइज है ना, सुनने में बहुत आसान लगता है, लेकिन कोई करता नहीं। मुझे याद है एक टाइम पे मेरे 1000 स्टूडेंट थे मेरे पास फेज टू के लिए, और 50 स्टूडेंट भी नहीं आते थे आंसर लिखने के लिए। आंसर राइटिंग, आंसर राइटिंग बोलने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कोई यहाँ पे करता नहीं है। तो अगर आपकी तैयारी है तो ही आप यहाँ पे एनरोल करो, अदरवाइज बस कुछ लोग क्या करते हैं, आंसर लिखेंगे नहीं सर हम डायरेक्टली डिस्कशन में आ जाएंगे, कोई फायदा नहीं होगा। आप पहले ही लिख लो, आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। क्वेश्चन पेपर देखना है, आंसर भी आपको मिलेंगे, वो पढ़ने हैं, गूगल से पढ़ना है तो गूगल से पढ़िए, अच्छे तरीके से तैयारी कर लीजिए, मगअप कर लीजिए, रट्टा मार लीजिए, कुछ भी करिए। नेक्स्ट डे पे आंसर लिखिए, आपके पेपर इवेलुएट करके मिलेंगे आपको 48 आवर्स के अंदर। एंड सेम डे, जिस दिन आप पेपर लिखोगे उसी दिन शाम को फैकल्टी के साथ वन ऑन वन इंटरेक्शन होगा, मतलब ग्रुप के पूरा हमारा जो क्लास होगा वहां पे इंटरेक्शन होगा लाइव, और आपको सारी चीजें एक्सप्लेन की जाएगी। मेरा जितना नॉलेज है मैं आपको दूंगा, किस तरीके आंसर लिखना है, क्या चीजें लिखनी है, क्या चीजें नहीं लिखनी है। और ऐसा आप 15 बार करेंगे, 15 टाइम्स। तीन सब्जेक्ट है आपके, ईएसआई है, इंग्लिश है, एंड उसके बाद आपका इंश्योरेंस एंड मैनेजमेंट है। तो यहाँ पर कन्वीनियंस के लिए, क्योंकि जो पारिक सर है ना, वो उनके कन्वीनियंस के लिए हमने क्या किया था, जो इंश्योरेंस एंड मैनेजमेंट का पेपर है जिसको हम आईएम कहते हैं, इसमें हमने क्या किया है कन्वीनियंस के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए, पहले जो तीन पेपर होंगे आईएम का 1, 2 एंड 3, इसमें आईएम के पेपर में हमने सिर्फ इंश्योरेंस के क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं। एंड then ये जो आईएम का जो फोर्थ एंड फिफ्थ पेपर है उसमें सिर्फ मैनेजमेंट है, क्योंकि ये एक्सप्लेन करने में भी अच्छा होगा, आपको लिखने के लिए भी अच्छा होगा। पंद्रह पेपर लिखना मैं आपको बताता हूं ये जोक नहीं है, बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आपको सक्सेस पाना है तो ये करना पड़ेगा। अगर आपको हमारे कोर्स के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन चाहिए तो यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया है, वो कॉल करना है। और मैंने जैसे बताया है वैसे फॉलो करेंगे आप तो देखो आपका सिलेक्शन डेफिनेटली होगा। मेहनत करने वालों का ही सिलेक्शन होता है, टाइम पास करने वालों का नहीं होता है, ठीक है। और आपके पास इतने अच्छे मेंटर्स है, उनका बेनिफिट लीजिए और अच्छे ऑर्गेनाइजेशन में एंट्री कीजिए। बस यही प्लान था। आपको प्लान कैसा लगा और कुछ डाउट है तो यहाँ पे भी पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में पूछिए, आप टेलीग्राम पे भी पूछ सकते हो, आप पर्सनली भी मुझे मैसेज भी कर सकते हो टेलीग्राम से। तो हम आप, हमारे आप, आपके साथ है, आपको अच्छे से तैयारी करनी है और IRDA जैसे रेगुलेटरी बॉडी में आपको जाना है, यानी कि नेक्स्ट टाइम मैं आपका सक्सेस स्टोरी करूंगा और वो देख के दूसरे स्टूडेंट्स को मोटिवेशन मिलेगा और वो भी पढ़ाई चालू करेंगे। तो आपका फाइनल एम क्या है? ऑर्गेनाइजेशन में सक्सेसफुल पाना, वहां पे एंटर करना और एक सक्सेस स्टोरी बनाना। Thank you for your upcoming examination and all the best for your preparation.